C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरा प्रस्तु थे विज्ञान श्रिंखला के अंतरगत कारेकरम कलपना जो सितारों में खो गई साथियो ये कहानी है उस कलपना की जिसकी परवास थी सितारों से आगे की जो बस एक याद बन कर रह गई है भारतिय रिमोट सेंसिंग सेटलाइट के एक नाम में स्कूली छात्रों के मन में एक छात्र वृत्ती के रूप में और नासा के एक ममूरियल पर लिखे शब्दों में हाँ साथियों हम बात कर रहे हैं कलपना चावला की कलपना का जन्म एक जुलाई सन 1961 को भारत के हर्याना राज्जे के छोटे से शहर करनाल में हुआ था उनके पिता का नाम बनार सिदास वा माता का नाम सैयोगिता देवी है बच्पन में उनका लाडला नाम मोटू था कलपना जिसके नाम का अर्थ इमाजिनेशन है अपने नाम के अनुरूप वो एक अत्यंत कलपना शील बालिका थी वो अकसर कलपना करती आकाश की उसकी अनंत उंचाईयों की एक दिन की बात है भाई, चल्दी चलो, स्कूल पहुँचने में देर हो जाएगी बस, अभी तयार हुआ, कोई देर ही नहीं होगी तू साइकल भी तो बहुत तेर चलाती है अच्छा, चलो हम, चलो अई, क्या हुआ, रुक्यों गई भाई, वो देखो, दूर अकाश में, ग्लाइडर विमान उडन खटोले जैसा देखो, देखो, कहां जा रहा है उपर, और उपर मेरा भी बहुत मन करता है हवा में उडने का क्या, कभी हमें भी मौका मिलेगा इसमें बैठने का मूटू, पिताजी से कहेंगे की अगर वो कोशिश करे और फ्लाइंग क्लब के किसी विमान में हमें एक बार उडने का मौका दिला दे अगर ऐसा हो जाए तो कितना आनल आएगा करनाल उन चंद शहरों में से एक था जहां तब एवियेशन क्लब था उनके पिता उन्हें एवियेशन क्लब ले गए और वहां आखर एक दिन कलपना के पिताजी ने एक पुश्पक विमान में छोटी कलपना और उसके भाई को उडान भरने का अनुभव करा ही दिया इसी घटना का वरणन आईये सुनते हैं कलपना की ही आवाज में उनकी स्कूली शिक्षा करनाल के ही टैगोर बाल विद्याने के तन में हुई सन 1976 में मैट्रिक अच्छे नंबरों से पास करने के बाद वो इंजिनरिंग की शिक्षा के लिए चंडी गड़ दैं वहां सन 1982 में पंजाब एंजिनरिंग कॉलिज से एरोनौटिक एंजिनरिंग में सनातक यानी बी टेक के डिगरी प्राप्त की फिर वो उच्छ शिक्षा के लिए अमेरिका चली गई वहां टेक्सस विश्व विद्यालाई से सनातकोत्तर याने MS और कोलोराडो विश्व विद्यालाई से एरोस्पेस इंजिनरिंग में पी एच्डी की उपाधी प्राप्त की दिसंबर सन 1994 में वो NASA यानी National Aeronautics and Space Administration में एस्टरनोट ट्रेनिंग के लिए चुन ली गई और फिर अगले साल मार्च में नासा के जॉंसन स्पेस सेंटर में एस्टरनोट्स के पंद्रवें ग्रूप में उन्होंने प्रशिक्षन लिया मेहनत लगन और समर्पन के बल पर उन्होंने सफलता के कई पड़ाव पार किये सन 2003 पहली फरवरी का दिन बादल रहित नीला आकाश वो बसंत की खुशकवार शाम अमेरिका का पूरा टेकसस राच्चे जिसमें अंतरिक्ष प्रेमी भी शामिल थे हाथों में फूल थामे खड़े थे मुन्तजर नजरों के साथ वज़ा थी कुछ समय के बाद 16 जनवरी को अंतरिक्ष में भेजा गया स्पेस शटल कुलम्बिया STS 107 16 दिन की अपनी अंतरिक्ष यात्रा पूरी करके फ्लॉरेडा में कैनेटी स्पेस सेंटर पर उतरने वाला था ये कल्पना की पहली अंतरिक्ष यात्रा नहीं थी कुलम्बिया STS 8-7 में अंतरिक्ष यात्रा करने वाले 6 सदस्यों में वो शामिल थी 19 नवंबर से 5 दिसंबर तक वो अंतरिक्ष में रही और उन्होंने 65 लाक मील की दूरी अंतरिक्ष में तै की इस प्रकार उन्हें प्रथम भारतिय महिला अंतरिक्ष यात्री होने का गौरव प्राप्त हुआ कोलंबिया STS 8-7 के बाद जब दोबारा कोलंबिया STS 107 अंतरिक्ष अभियान के लिए चुना गया तो आमंत्रन पाकर वो खुशी और उत्साह से उचल पड़ी और इस उडान को पौफेक्ट करने की ठानी इस अंतरिक्ष मिशन के साथ सदस्य थे उनका संक्षिप्त परिचाए Rick D. Husband इस मिशन के इंजीनियर कमांडर William C. McCool इस मिशन के पेलोट पाइलिट Michael P. Anderson वाइज्यानिक पेलोट पाइलिट स्पेशलिस्ट इलान रेमन बच्पन से हवाई जहाज उड़ाने के शौकलीन और इस्राइल के प्रथम एस्टोनॉट और भारती ये मूल की डॉक्टर कलपना चावला जिनने उनके सहकर में केसी कहकर पुकारा करते थे अपनी दूसरी उड़ान पर डेविट M. ब्राउन मिशन स्पेशलिस्ट और फ्लाइट सर्जन और लॉरल साल्टन क्लार्क मिशन स्पेशलिस्ट और फ्लाइट सर्जन कलपना की महिला साथी कुलंबिया STS 107 एक महत्वा कांक्षी बहु उद्देशिये विज्ञान अनुसंधान मिशन था अपनी उड़ान के लिए तैयार अपनी ट्रवाइब प्लाइब ट्रवाइब अजवाएब रॉर अच्वाएब आप नहीं एक मेरी के लॉपाइब और लॉपा झाल्स प्लाइब, लॉर ऑी जॉझा नहीं फ्लाहएब, प्लाइब नहीं बहु ट्रशन प्लाइब, वी।, यजग, व्यौशन के लाव 3, 2, 1, 0 Yes, fine. We are getting the pictures of Columbia Space Shuttle STS-107 and our computer monitors as well as signals from the astronauts. The flyer is stable. Columbia Space Shuttle अंतिरिक्ष की असीम उचाईयों में विचरण कर रहा था. सभी वाई ज्यानेक अपने अपने प्रियोगों में जुटे हुए थे. जब डॉक्टर कलपना चावला इस वैज्यानेक अभियान में थी, तो उनके उच्साह और जिग्यासा का अंदाजा इस प्रसंग से मिलता है. करनाल से अमेरिका, हजारों मील दूर, और अब अंतरिक्ष से अपनी धर्ती और अपने देश को वो देख सकती थी. आत्म विभोर होकर उन्होंने अपने क्रू के साथियों को वहां बुलाया और सबको वो विहंगम द्रिश्य दिखाया. ओ माई गौड, देखो तो, कितना अद्भुत नजारा है. विलियम, रेमन, यहां तो आओ. आ रहे हैं. इस खिड़की से जारा नीचे तो देखो, तिलकुल जादू सा लगता है. Amazing. वो, वो देखो, वो मेरा देश. Can you see it? That's my country, India. अरे वाह. और यह सबसे आश्चर रजनक तो यह है, कि मेरी आखों में आधी धर्ती रोश्नी में हैं, और आधी धर्ती अंधेरे में. It's really awesome. सच मुच. ऊपर से सब कुछ कितना सुन्दर लगता है. हम सब बहुत खुशनसीब हैं, कि बिना किसी बॉर्डर और बॉंडरी के, हम अपनी पृत्वी को देख सकते हैं. Really? अंत्रिक्ष की उजायों से मैं यही प्रार्थना करता हूँ, कि एक दिन ऐसा भी आए, कि सारी मानवता, किसी सरहद और बाधा के बिना, शान्ती और सब्भाओं के साथ, मिल जुल कर रह सके. हर एक के होटों पर आश्चर्य के शब्द और चेहरे पर विस्मय के भाव थे. आईए सुनते हैं, अंत्रिक्ष से इस विहंगम द्रिश्य को देख कर उन्होंने क्या कहा? एक फरवरी, सन दो हजार तीन, स्पेस शटल का सोलमा दिन, कॉलंबिया स्पेस शटल पृत्वी पर उतरने वाला था. पर किसे पता था, आगे क्या अन्होनी होने वाली थी? चालीस सेकिंड के बाद, वीडियो मॉनिटर पर वो हुआ, जो कोई देखना नहीं चाहता था. धर्ती से मात्र 63 किलोमीटर, परंतु बहुत तेज, 20,000 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आ रहे, कॉलंबिया स्पेस शटल से नारंगी रंग का कोला उपरा. धर्ती पर उतरने में सिर्फ सूलह मिनट रह गए थे, और शटल सफेद धूएं की लकीर में बदल गया. मिशन कमांडर के आखरी टेलेमिट्री सिगनल पर मिलने वाले आखरी शब्द थी, रोजर आ, ब, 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 कुछ पल में ही सब कुछ बिखर गया. नासा के फ्लाइट डिरेक्टर से लेकर सारा विश्व, जिसने भी सुना, चाहे वो विज्ञान से संबन्ध रखता था या नहीं, सक्ते में आ गया. एक उदासी थी सभी के चेहरों पर. साथियो, कुलंबिया अंतरिक्ष यान के मलबे के बिखरने के बाद, अंतरिक्ष दीवानी, अंतरिक्ष में ही सितारों में खो गई, हमेशा के लिए. अंतरिक्ष यात्रा पर जाने से पहले, नाशनल पब्लिक रेडियो को दिये गए, प्री फ्लाइट इंटर्व्यू में उन्होंने, विस्तार से अपने मिशन और मिशन के दौरान, उनके और उनके साथियों के द्वारा किये जाने वाले प्रियोगों के बारे में, स्कूली बच्चों और आम लोगों को बताया देखिये, हम अंतरिक्ष में दो कारणों से जाते हैं पहला कारण, वहां सूक्ष्म गुरुत्वा कर्शन की स्थिती है, जो भिन भिन प्रकार के परिक्षणों में मददगार है तो गल्पना जी ये तो रहा पहला कारण, अब दूसरा कारण बताईए जी, दूसरा कारण है अंतरिक्ष, ओजोन फैलाव से जुड़े अध्यनों के लिए एक बेहतर स्थान है अच्छा, मैडम क्या हमें ये बताएंगी कि कोलंबिया स्पेश मिशन के अनुसंधान का लक्ष क्या है तेखे, हम अंतरिक्ष में पहुँच कर मानव कल्यान के लिए भूविज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के प्रयोग करेंगे भूविज्ञान में प्रित्वी पर मौजूद एरोसॉल और धूलकणों और प्रित्वी के वायू मंडल में ओजोन की पतली होती परत के बारे में भी विशेश प्रयोग किये जाएंगे अच्छा, मैडम हमें ये भी बता दीजिए कि इन प्रयोगों से हमें हासिल क्या होगा देखे, भौतिक विज्ञान में ये जानने की कोशिश की जाएगी कि भुकम पुरोधी मकान कैसे बनाय जाएं और जीव विज्ञान में प्रयोगों के द्वारा ये पता लगाया जाएगा कि कैंसर निरोधक दवाओं का विकास कैसे किया जा सके धन्यवाद कलपना जाएगा, हम आपके सफल अंत्रिक्ष अभियान की कामनों करते हैं इस विदेश में बसी भारती एको, उसका बच्पन का स्कूल नहीं भूला भारत सरकार ने उनके अभूत पूर्व योगदान को देखते हुए ये खोश्णा की सरकार ने ये निर्णा किया है कि इस रोग भारती ए अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के मौसम संबंधी अब जो भी उपग्रह स्पेस में भेज़े जाएंगे उनके नाम कलपना की स्मृती में अब से कलपना साटलाइट होंगे माध्यमिक शिक्षा बोड के अध्यक्ष ने भारतीय स्कूली छात्रों को प्रोचसाहित करने के लिए कलपना चावला की स्मृती में छात्रवृत्ती शुरू की है जब-जब इस छात्रवृत्ती की घोषणा होगी इसे पाकर कई छात्र कल्पना चावला के दिखाए रास्ते पर चलने को प्रेरित होंगे सितारों में पहुँचने की राह कठिन है जोखिम भरी है कुछ भी कभी भी हो सकता है पर एक वैज्यानिक को ये मुश्किलें रोक नहीं पाती तो साथियों ये थी दास्तान कल्पना की जिसके मन में आकाश की असी में तो चाहियों को ग्रहों और टिम्टिमाते तारों को छूलेने की अदम में च्छा थी आज वो कल्पना सितारों में खो गई है जिसकी प्रेड़ना अनगिनत लोगों को चमकता हुआ सितारा बनने की राह दिखाती रहेगी कलपना जो सितारों में खो गई अभी आप सुन रहे थे ये कारिक्रम शोध, विशय संयोजन और आलेक, डॉक्टर जीतेंदर सिंग कलाकार, सुचित्र गुप्ता, बाबला कोचर, दिनेश वर्मा, प्रवीन शर्मा, राज्ष्री त्रिवेदी, हन्ना और आरोन ध्वन्यंकन, अमिता भट्टी, तक्निकी निर्देशन, सतीश लाडे, निर्माण सहयोग, दाव दयाल जतुर्वेदी, तथा निर्माण एवं प्रस्तुती, अजीत होरों झाल जतुर्वेदी, निर्माण सहुट्टी, तक्निकी निर्माण एवं प्रस्तुती, इस तक्निकी निर्माण, व्र्माण एवं प्रस्तुती, अजीत होरों